हेलो फ्रेंड्स, तो हम देख रहे थे अपनी P O C third B pharmacy fourth semester और हमारी यूनिट सेकंड चल रही थी geometrical isomers. तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है nomenclature of geometrical isomers. और इसमें जो आपको ये ईजेड वाला सिस्टम दिख रहा होगा, और ये मतलब तीनों वैसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो ईजेड वाली nomenclature है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में ये कई बार क्वेश्चन आता है। मतलब इस यूनिट का ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में कई बार पूछा गया है ये वाला। तो आपको जो है वीडियो को पूरा देखना है लास्ट तक, जिससे आपको ये चीज़ जो है अच्छे से समझ आ सके। बाकी हम इसका प्रीवियस लेक्चर एक कवर कर चुके थे जिसमें हमने इसके बारे में जाना था, आपने नहीं देखा हो जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, बाकी सारा कुछ आप देख सकते हैं। चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना nomenclature of geometrical isomers, यानी कि जो भी हमारे geometrical isomerism हम पढ़ रहे थे उसके अंदर जो हमारे आइसोमर्स थे उनका nomenclature हम कैसे करेंगे। तो ये हम तीन मेथड के द्वारा यहाँ पे nomenclature कर सकते हैं। पहला हमारा इसमें आता है cis trans nomenclature, दूसरा हमारा आता है ईजेड nomenclature और तीसरा हमारा आता है साइन सिन या एंटी nomenclature. ठीक है, तो एक एक करके हम तीनों को समझते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं cis trans वाला। तो ये हमारा सबसे ज्यादा पुराना, आपने मतलब अब तक जब भी, भी आपने सिक्स सेवन्थ क्लास हो या इलेवन ट्वेल्थ हो या कुछ भी हो, आपने कभी भी पढ़ा होगा तो आपने ज्योमेट्रिकल में cis trans वाला ही पढ़ा होगा। और जो ज्योमेट्रिकल का दूसरा नाम है वो भी हमारा क्या है, cis trans nomenclature. तो हमारा जो बेसिक बेस है यानी कि वो हमारा क्या है, इसी वाले nomenclature से आता है। तो हम इसको समझ लेते हैं। इसमें क्या होता है, सबसे ज्यादा सिंपल है ये हमारा कि जैसे कोई भी हमारे कंपाउंड्स होते हैं, जैसे आपको ये कंपाउंड्स दिख रहे होंगे, तो इस कंपाउंड में हमारे कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है। अब जो कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड है उसके जो इधर उधर जो हमारे कंपाउंड इसमें बने हुए हैं वो अगर जो सेम वाले हमारे वो अगर सेम साइड पे हैं, यानी कि ऊपर साइड है, यानी कि सिस यानी कि पैरेलल में है, एक दूसरे के इक्वल हैं, तो वो हमारे कहलाते हैं सिस, सिस फॉर सेम। और अगर ये वाले जो हमारे हैं ये हमारे अपोजिट डायरेक्शन में है, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ए हमारा एक यहाँ पर है, एक ए हमारा यहाँ पर है, यानी कि ये हमारे क्या है अपोजिट यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन में है, तो ये हमारे कहलाते हैं ट्रांस। यानी कि अगर ये हमारे दो सेम कंपाउंड सेम डायरेक्शन में होंगे, यानी कि इक्वल होंगे, पैरेलल होंगे एक दूसरे के, वो हमारे कहलाते हैं यहाँ पे सिस। और अगर ये कोई हमारे अपोजिट में होंगे तो ये हमारे कहलाते हैं ट्रांस। अब इसके लिए कंडीशन क्या होती है ये हमको देखना बहुत जरूरी है। पहली कंडीशन ये होती है कि जो भी हमारे ये वाले बॉन्ड होंगे इसमें क्या होगा, जो कार्बन कार्बन मतलब कार्बन कार्बन जो हमारे डबल बॉन्ड है, इनके जो दाएं बाएं हमारे जो कंपाउंड जुड़े हुए हैं उसमें एटलीस्ट एक हमारा सेम ग्रुप होना चाहिए। अब जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारा एक एग्जाम्पल है, तो कार्बन कार्बन जुड़ा हुआ है और जिसके जो दाएं बाएं आपको ये दिख रहे होंगे ये जुड़े हुए, तो इसमें एक एटलीस्ट सिंगल तो कम से कम एक हमारा सेम होना चाहिए जो भी ग्रुप हो। जैसे यहाँ हाइड्रोजन है तो इस साइड वाले जो कार्बन पे जुड़ा वो भी हमारा एक हाइड्रोजन यहाँ होना ही होना चाहिए। ये हमारी पहली कंडीशन। दूसरा हमारा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि ये हमारे क्या है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होता है, यानी कि इनका जो डबल बॉन्ड के चक्कर में क्या हो जाता है, रोटेशन फ्रीज हो जाता है, फ्रोजन रोटेशन। और ये हमने पहले समझ ही लिया था क्या होता है कैसे होता है। तो ये इसकी कुछ कंडीशन होती है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इसका अगर हम nomenclature सिंपल देखें तो जैसे आपको ये एग्जाम्पल दिख रहे होंगे, अब यहाँ पे कार्बन कार्बन है और यहाँ पर हमारा सी एच थ्री ग्रुप जाए, यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ एच और यहाँ एच, तो इस वाले कार्बन का हिस्सा अलग और इस वाले कार्बन का हिस्सा अलग, दोनों को हम अलग रखते हैं। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर तो जो कार्बन यहाँ पर सी एच थ्री है और यहाँ पर एच है और यहाँ पर सी एच थ्री यहाँ एच है। अब हम देखेंगे जो इसका ये सी एच थ्री है और जो इस साइड वाले कार्बन पे ये अगर सेम साइड है, यानी कि आपको ऊपर दिख रही होंगी सेम सेम है, यानी कि पैरेलल में है, तो ये हमारे कहलाते हैं, आप कैसे देखो हमारे क्या है सेम है सामने, तो ये हमारे कहलाते हैं सिस। और अगर ये हमारे अपोजिट डायरेक्शन में हो, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर हमारा सी एच थ्री नीचे है और इस वाले कार्बन पे देखेंगे तो सी एच थ्री हमारा क्या है ऊपर जुड़ा हुआ है, यानी कि ये क्या है एक अल्टरनेट में और अपोजिट जुड़े हुए हैं, तो ये हमारे कहलाते हैं ट्रांस। तो बस इतना फंडा है। सी सिस मतलब सिंपल, अगर कहीं पे आ जाए सेम कहीं पे मतलब जुड़े हो तो सेम फॉर सिस, और कहीं पे अगर अल्टरनेट में या अपोजिट जुड़े हो तो वो हमारे कहलाते हैं ट्रांस। और आपने वर्ड ही सुना होगा ट्रांस मतलब कुछ कट सा आता है, तो ये हमारा सिंपल यहाँ पे फंडा आता है, ठीक है। डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है और नोट्स आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या वेबसाइट से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसका एक और एग्जाम्पल अगर हम देखें तो यहाँ पर कार्बन कार्बन है, यहाँ क्लोरीन क्लोरीन जुड़ा हुआ है, यहाँ क्लोरीन क्लोरीन, तो यहाँ क्लोरीन जो जुड़े हैं वो अल्टरनेटली जुड़े हैं और यहाँ हमारे सेम है, तो ये हमारा हो जाएगा ट्रांस और ये हमारा हो जाएगा सिस। बाकी nomenclature बाकी तो हम सेम ही करना है, जैसे वन टू डाइक्लोरो इथीन और ये भी हमारा क्या है डाइक्लोरो इथीन, ठीक है। अब हमारे यहाँ पे एक एग्जांपल और हम यहाँ पे अगर देखें तो आपको यहाँ दिख रहा होगा, अगर कोई ऐसे आ जाते हैं, जैसे मान लो ये हमारी एक लंबी चेन चल रही है सी एस टू वाली पूरी और लास्ट में सी ओ एच है और यहाँ बीच में हमारा एक कार्बन, यानी कि पूरी एक लंबी चेन है उसके बीच में हमें कार्बन दे दिया है, तो हम वहीं से जो है इसको तोड़ के और हमने कुछ इस तरह लिख लिया कि यहाँ पे हमारा ये ग्रुप लगा है और यहाँ पर एक ग्रुप ये अलग बन गया और यहाँ पे ये अलग, यहाँ पे ये। अब आपको यहाँ दिख रहा होगा ये और ये, ये दोनों क्या है आपस में डिफरेंट है, लेकिन अगर हम एक क्या है हमारा एक ग्रुप सेम होना चाहिए, हमारी कंडीशन थी, तो यहाँ पर हमारा एक हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन, तो हम इसी के बेस पे पता लगाते हैं कि ये हमारा सिस है कि ट्रांस है। तो जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन ये हमारे क्या है सेम साइड है, तो ये हमारा हो जाएगा सिस, और वैसे इसका नाम हमारा है ओलिक एसिड। इसमें देखें तो ये हमारा अलग है, ये हमारा अलग है, लेकिन यहाँ पे एक सेम है हाइड्रोजन हाइड्रोजन, और ये क्या हमारे अल्टरनेट है यानी कि अपोजिट साइड, तो ये हमारा हो जाएगा ट्रांस और वैसे इसका नाम है इलेडिक एसिड। तो ये आपको यहाँ पे दिख गया होगा। अब ये कुछ आपके लिए होमवर्क है, आपको ये स्क्रीनशॉट आप ले लो अच्छे से, फिर इनको सॉल्व करो और कमेंट में इनके नाम जरूर लिख के बताना, एक से क्या है, बी क्या है, सी क्या है, डी है, और ये सिस है कि ट्रांस है, ये चीज़ आपको कमेंट में लिख के जरूर जरूर बतानी है, क्योंकि आप अगर एक बार लिख देंगे तो वो चीज़ आपको जो अच्छे से याद हो जाती है, आपको मेमोराइज रहेगी हमेशा, ठीक है। तो ये हमारा सिंपल फंडा है। दूसरा हम समझते हैं ई जेड nomenclature वाला। अब ई जेड आपको ये वर्ड थोड़े अटपटे लग रहे होंगे, तो ये हमारा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको हम समझते क्या है कि ये जो हमारी nomenclature होती है ना, ये जनरली वैसे हमारे मोस्ट ऑफ the उस पर हो जाती है। जैसे यहाँ हमारी कंडीशन क्या थी कि हमारे एटलीस्ट हमारे दो, यानी कि यहाँ पे जैसे ये हाइड्रोजन, मतलब एटलीस्ट एक ग्रुप हमारा सेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ऐसी कंडीशन नहीं है। यहाँ पर अगर आप इन चारों को, यानी कि ये चार हमारे जुड़े हुए, इन चारों को अगर आप डिफरेंट कर दोगे तब भी इसमें जो है nomenclature हो जाएगी, इसलिए ये हमारी थोड़ी जनरल और इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। तो अगर हम इस वर्ड से मतलब समझे, पहला हमारा जेड है, तो जेड फॉर हमारा होता है ज्यूसमैन और इसका मतलब होता है टुगेदर, यानी कि साथ साथ, और ई का मतलब हमारा क्या होता है अपोजिट, यानी कि अपोजिट। तो टुगेदर मतलब क्या है, अगर ये हमारे सेम सेम हो, जैसे ये सेम सेम हो तो ये हमारे टुगेदर हो गए, और अगर ये अपोजिट हो, ऐसे हमारे हो, तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, ई वाले हो जाएंगे, यानी कि ये जेड हो जाएगा, ये ई हो जाएगा। तो हमको ये चीज़ पता चल गई।
दूसरी कंडीशन क्या है, ये वाला जो हमारा सिस्टम होता है ई जेड वाला, ये हमारा बेस्ड किस पे होता है, सीक्वेंस रूल पर। अब हम इसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, इसीलिए ये थोड़ा अटपटा हो जाता है। सीक्वेंस रूल क्या होता है, तो जैसे मैं आपको यहाँ पे ये कंपाउंड दिखा रहा हूँ, ये हमारा carbon, nitrogen, oxygen, hydrogen, bromine, fluorine और क्लोरीन है। अब आपसे मैं कहूँ कि भाई इनको आपको अरेंज करना है एक मतलब लैम है इंक्रीजिंग ऑर्डर या डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ इनके एटॉमिक नंबर के बेस पे, तो आप इनको कैसे करोगे। तो आपको इसके लिए क्या है, सबसे पहले आपको इनका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे ऊपर लिख दिया, जैसे ये कार्बन का सिक्स है, नाइट्रोजन का सेवन, ऑक्सीजन का एट, हाइड्रोजन का वन, ब्रोमीन का थर्टी फाइव और फ्लोरीन का नौ, क्लोरीन का सत्रह। अब मैं आपसे कहूँ कि इसमें से चार ऐसे कंपाउंड जुड़ो और वो भी हमारे किसमें, डिक्रीजिंग ऑर्डर, यानी कि सबसे पहले बड़ा। तो आपको अगर इनके nomenclature पता है, यानी कि आपको इसका अगर एटॉमिक नंबर पता है, तो आप चलोगे कि इसमें सबसे बड़ा हमारा किसका है, ब्रोमीन का। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या लिखोगे, अपना ब्रोमीन लिखोगे। तो हमारी जब पहली प्रायोरिटी हो जाएगी वो हमारी किसको मिलेगी, ब्रोमीन को मिलेगी। प्रायोरिटी मतलब आपको एक नंबरिंग करनी है बस सिंपल। और नंबरिंग आपको किस पे करनी है, जिसका सबसे ज़्यादा एटॉमिक नंबर हो उसको आपको सबसे पहले करना है। दूसरा हम यहाँ पर देखें तो सबसे ज़्यादा इसमें किसकी है, सत्रह है, तो हमारा दूसरे नंबर पर जो होगी वो हमारी किसकी होगी, क्लोरीन की। तीसरी हम देखें यहाँ पर तो ये हमारी नाइन है, फिर हमारी यहाँ पे किसकी होगी, फ्लोरीन की होगी। Then हम और देखें अगर यहाँ पे हमारी क्या है, आठ है, फिर हमारी तो ये ऑक्सीजन की हो जाएगी चौथी नंबरिंग, और नाइट्रोजन की हो जाएगी पांचवी, इसकी हो जाएगी छठी, और ये हमारा हो जाएगा सेवन। तो यानी कि यहाँ पर अगर हम नंबरिंग देखें तो हमारे सबसे पहले पे आएगा ब्रोमीन और सबसे लास्ट पे क्या है, हाइड्रोजन है। यानी कि हमको इसका एटॉमिक नंबर पता था और उसके बेस पे हमने क्या है इसकी एक प्रायोरिटी, यानी कि इनको नंबर दिया हमने एक एटॉमिक नंबर के बेस पे। तो यही सिंपल फंडा हमारा सीक्वेंस रूल का यहाँ काम करता है। अब मैं आपसे यहाँ पर बोलूँ कि ये हमारा कार्बन है और यहाँ पे अगर चार ग्रुप अटैच है, मैं इन्हीं में से कोई कर दूँ, मान लो मैंने ये चारों कर दिए सी एन ओ और एच। अब मैं आपसे बोलूँ कि आपको इसको नंबरिंग करना है वन टू थ्री फोर और इसी सीक्वेंस रूल के अनुसार, तो आप कैसे करोगे। सबसे ज़्यादा इसमें किसका था, ऑक्सीजन का आठ है, तो पहली प्रायोरिटी इसको मिलेगी। Then हमारे दूसरा इसमें क्या है, नाइट्रोजन का, दूसरी प्रायोरिटी इसको मिलेगी, और कार्बन का होता है सिक्स, तीसरी प्रायोरिटी इसको मिलेगी, और हाइड्रोजन का होता है फोर, मतलब एक होता है तो इसको सबसे लास्ट है तो ये हमारा मिलेगी चार। तो आपको इस तरह प्रायोरिटी मिल गई वन टू थ्री फोर। तो बस आपको ये चीज़ आनी चाहिए, बाकी आप सारा काम खुद ब खुद कर लोगे। तो इसी बेस पे यहाँ पर सिंपल हमारा फंडा कि सीक्वेंस रूल हमको पता लग गया कैसे। हाँ, अब एक और कंडीशन आ जाती है, अब लेट करो कि किसी में हमारा सेम, जैसे मान लो ये कार्बन है, इसके साथ हमारा ये भी अटैच है, ये भी अटैच है, यानी कि सी एच थ्री और सी एच टू दोनों अटैच है। तब आप क्या करोगे, आप इन कंपाउंड को ऐसे रख लोगे, सिंपल सी और एच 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 तीन बार है, फिर इसको क्या रखोगे सी और ये हमारा क्या है ओ और एच। क्यों ऐसा क्यों होता है, तो अगर हम यहाँ पर देखें सी एच ओ, तो सी एच ओ हमारा कैसे होता है, कार्बन यहाँ डबल वन ओ और यहाँ एच, इस तरह जुड़ा होता है। तो हम कार्बन के साथ पहले हम ओ को भी यहाँ जोड़ सकते हैं इससे। अब आपको क्या करना है, कैंसिल आउट, आप इससे ये काट दोगे, और यहाँ हाइड्रोजन से हमारा क्या है हाइड्रोजन, यहाँ ऑक्सीजन। तो अगर इन दोनों में देखा जाए तो बड़ा कौन सा हमारा ऑक्सीजन का वही आठ होता है और इसका क्या होता है एक। तो हम इनमें देखेंगे तो हमारी जो पहली प्रायोरिटी होगी वो हमारी सी ओ एच को दी जाएगी इसको। तो यही बेस पे कि अगर हमारे एक या दो या दो से अधिक सेम जुड़े हों तो हम क्या करते हैं कि उसके अगले वाला जो एटम हो, जैसे यहाँ पर हम पहला एटम देखते हैं क्या है, लेकिन पहला एटम कार्बन कार्बन दोनों में सेम है, तो उसका जो अगला आने वाला एटम है उसकी क्या प्रायोरिटी, तो उस चीज़ को हम देखते हैं। यहाँ पे हमारा क्या है, ऑक्सीजन है या हमारा हाइड्रोजन होगा, तो ऑक्सीजन की हमारी ज़्यादा हो जाएगी, तो हम इन दोनों में जो प्रायोरिटी पहले देंगे वो किसको देंगे, इस वाले ग्रुप को, इसको हम दूसरे नंबर पर देंगे। तो इस तरह हम जो है इनकी प्रायोरिटी निकाल सकते हैं, ठीक है, हमको पता लगा। अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। तो मानो ये हमारा कार्बन कार्बन है और यहाँ पे आपको देख रहे होंगे चारों ग्रुप हमारे क्या है, डिफरेंट है। अब हम इनको देंगे इस कार्बन का जो इस साइड वाला, यानी कि डबल बॉन्ड के जो इस साइड वाले हमारे जितने कंपाउंड है उनको अलग प्रायोरिटी देनी है और जो इस साइड वाले हैं उनको अलग प्रायोरिटी देनी है। तो यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पे हमारा ब्रोमीन और हाइड्रोजन अटैच है। तो अगर हम इसमें प्रायोरिटी देंगे तो ब्रोमीन और हाइड्रोजन में ब्रोमीन हमारा बड़ा है, क्योंकि ब्रोमीन की हमारी क्या है थर्टी फाइव है एटॉमिक नंबर और हाइड्रोजन का क्या है वन है। तो इसमें हमारी जो प्रायोरिटी मिलेगी वो ब्रोमीन को सबसे पहले मिलेगी, ये वन, और ये हमारा हाइड्रोजन इसको टू। इस साइड हम सेम वाला फंडा देखते हैं, यहाँ क्लोरीन है या फ्लोरीन है। अब क्लोरीन का हमारा एटॉमिक नंबर सत्रह है और फ्लोरीन का हमारा एटॉमिक नंबर कितना है, नाइन है। तो अगर इन दोनों में हम प्रायोरिटी देंगे तो हमें सबसे ज्यादा किसको मिलेगी, क्लोरीन को मिलेगी। तो क्लोरीन हमारा वन और फ्लोरीन हमारा दो। अब अगर हम इसमें करते हैं तो इस तरह हमें जो है दोनों की नंबरिंग करनी है। इस साइड ब्रोमीन हाइड्रोजन था तो वन टू हो गया, इस साइड देखा वन टू। अब आपको ये देखना है कि जो वन वन वाले, यानी कि जो प्रायोरिटी हमने पहले नंबर पर दी है वो अगर हमारी सेम है, यानी कि अगर आपको यहाँ दिख रहा होगा ये को वन भी हमारा ऊपर और इस साइड भी हमारा वन ऊपर है, यानी कि ये दोनों हमारे क्या है सेम पोजीशन पे हैं, तो ये हमारे कहलाते हैं जेड वाले, ठीक है। और अगर ये हमारे अपोजिट, जैसे हम इस साइड वाला दूसरा लेते हैं और यहाँ पर मैंने दिखाया कि यहाँ पर हमारा सेम है, तो इससे कोई फंडा नहीं है कि हमारे एटम अगर सेम हो या डिफरेंट हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये चल जाता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हाइड्रोजन एक, यहाँ ये हाइड्रोजन और यहाँ सी एच थ्री, तो सी एच थ्री और हाइड्रोजन में पहली प्रायोरिटी हमें सी एच को मिलेगी, क्योंकि सी का हमारा होता है छह, हाइड्रोजन का हमारा होता है एक, तो पहली दूसरी, और यहाँ भी ऐसे ही होगा वन टू। तो यहाँ पे देखें तो वन और वन जो है वो हमारे क्या है एक अल्टरनेट में है, तो अल्टरनेट में होने की वजह से क्या हो जाएगा कि इनकी जो प्रायोरिटी है वो सॉरी इनके जो मतलब फंडा है वो हमारा क्या हो गया अल्टरनेट और अपोजिट हो गया। तो यहाँ आया अपोजिट, तो अपोजिट हमारा क्या था ई, और टुगेदर क्या था हमारा जेड। तो यहाँ पर हमारे साथ में टुगेदर तो ये हमारे हो जाएंगे जेड, और यहाँ पर हमारे क्या थे अपोजिट में, तो ये हमारे हो जाएंगे ई। तो इस तरह आपको ये चीज जो है यहाँ पे समझनी पड़ेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो इनकी डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिख दी है नोट्स में, आपको यहाँ पे दिख रही होगी। बाकी एक आध और एग्जांपल देखें अगर हम यहाँ पे, तो ये भी हमारा सेम एग्जांपल है, हाइड्रोजन क्लोरीन ये। अब आप कहोगे एक क्वेश्चन है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा ये वाला आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, तो इसको आपको जो है कमेंट में आंसर करके लिखना है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या कुछ भी ले लो और आपको जो है ये कमेंट में करके लिखना है, ठीक है। अब मैं आपके सामने एक हार्ड वाला, मतलब आप कह रहे होंगे कि हमको सॉल्व करने के लिए हार्ड दे दिया और खुद मतलब ऐसे ही सिंपल किए, तो मैं आपके लिए एक हार्ड सा लेके आया हूँ जिससे आपको मतलब पता चल जाए कैसे। तो ये मान लो कि एक हमारा ये पूरा का पूरा कंपाउंड है, कार्बन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ सी एच थ्री, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ सी, और ये हमारा मतलब एक और जुड़ गया है साथ में, ठीक है। तो अब इसका हमें जो है nomenclature करना है और बताना है कौन सा ई है कौन सा जेड है।
अब अगर ऐसा कुछ आ जाता है कि दो चीज़ हमारी जुड़ी हुई है तो हमको क्या है, एक नंबरिंग करनी पड़ेगी, और नंबरिंग कौन सी, हमें हाईएस्ट चेन देखनी पड़ेगी। तो हमने नंबरिंग कहाँ से की, यहाँ से, और one two three four five six, तो ये हमारी क्या बनी, एक चेन बन गई। और इसको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, इसको रेड कलर से पूरा दिखा दिया। तो ये हमारी क्या बन गई, एक लॉन्गेस्ट चेन बन गई। अब हमको क्या देखना है कि अब इसको नंबरिंग करनी है ई और जेड के अनुसार। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले अगर हम इसको देखें, ये हमारा डबल बॉन्ड है, तो यहाँ पर ये हमारे दो ग्रुप जुड़े हैं और यहाँ पर क्या है, एक ये और एक ये, यानी कि यहाँ पर जो ये वाला हमारा ग्रुप है, ये वाला पूरा है, ये एज अ ग्रुप काम कर रहा है इसके लिए, तो ठीक है। और अब दूसरा वाला यहाँ देखें तो कार्बन कार्बन, और इसके लिए हाइड्रोजन, इसके लिए ये, इसके लिए एक ये हाइड्रोजन, और इसके लिए जो हमारा ये वाला है इसके लिए ये एक ग्रुप काम कर रहा है। तो हम यहाँ पर देखें तो हमारे लिए यहाँ पे दो चीज़ बन गई, एक हमारा ये वाला बन गया इस साइड वाला, और एक हमारा बन गया ये वाला बन गया, ठीक है। तो हम एक एक करके दोनों में देखते हैं क्या हाल है क्या नहीं है। तो अगर हम इस कार्बन में देखें तो C और H, इन दोनों में C बड़ा है तो इसको प्रायोरिटी वन मिलेगी, इसको टू मिलेगी। इधर देखें तो यहाँ हाइड्रोजन है और यहाँ हमारा क्या है, कार्बन है। तो यहाँ कार्बन का बड़ा होता है हमारा नंबर छः और इसका एक होता है, तो पहली प्रायोरिटी इसको मिलेगी, then मिलेगी इसको। तो अगर हम इसमें देखें तो वन टू और वन टू, यानी कि ये क्या है, वन वन हमारे क्या है, सेम साइड पे है। तो सेम साइड पे होने की वजह से क्या हो जाएगा, जेड, जेड फॉर टुगेदर, तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, सेम साइड पे। अगर हम इसमें देखें अब तो कार्बन कार्बन हमारा ये डबल बॉन्ड, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ सी डबल ओ एच, यहाँ पर हम देखें यहाँ कार्बन और यहाँ हाइड्रोजन, तो इसमें हमारा सी और एच में सी बढ़ा तो यहाँ वन मिल गई, यहाँ पर टू मिल गई। इन दोनों में देखें तो ये हमारा कार्बन बड़ा है और हाइड्रोजन छोटा, तो यहाँ पर वन मिल जाएगी, यहाँ टू। अब अगर इसमें देखें तो वन और यहाँ टू और यहाँ वन यहाँ वन, यानी कि ये हमारे जो वन वन है ये हमारे क्या अल्टरनेटली सेम है एक दूसरे के। तो यहाँ पर जो अल्टरनेट यानी कि अपोजिट है एक दूसरे के, तो ये हमारे क्या आ जाएंगे, ई, ई फॉर अपोजिट, ठीक है। तो ये हमारा दोनों हो गया। अब अगर हम इसका नाम कैसे पूरा करना हो तो हम क्या करेंगे, इसका जो वैसा नाम हमारा क्या है, two four hexa dienoic acid, ये हमारा नाम है। अब हमको क्या करना है, one two three four five six three, तो वन टू यानी कि जो दूसरे नंबर पे कार्बन था इस पे हमारा क्या था, जेड, तो हम यहाँ पे लिख देंगे टू ई, ठीक है। अब यहाँ पर वन टू थ्री फोर, अब जो चौथे नंबर के कार्बन था यहाँ हमारा क्या था, जेड, तो हम इस पे लिख देंगे टू ई फोर जेड। उसके बाद हम ये वाला जो नाम है हमारा ये लिख देंगे पूरा का पूरा हम यहाँ पे two four hexa dienoic acid, ठीक है। तो ये हमारा पूरा का पूरा नाम बन जाएगा टू ई फोर जेड। तो इस तरह हम ऐसे कंपाउंड्स का भी जो है nomenclature निकाल सकते हैं। अब एक आप लोगों के लिए क्वेश्चन है और ये काफी ज्यादा जो मतलब अपने आप को जीनियस समझता है ऑर्गेनिक में है उनके लिए ये क्वेश्चन है। आपको ये दिख रहा होगा, इसका आप मतलब स्क्रीनशॉट लो और इस क्वेश्चन का आंसर आप जो है कमेंट करके लिखो, और तब हम लगे कि हाँ लोग पढ़ते हैं क्या नहीं। और ये ओनली फॉर जीनियस है, और इसको अगर मैं बोलूँ तो इसका नाम आप समझो ओ ओ फॉर आउटस्टैंडिंग, ठीक है। तो इसके लिए ये क्वेश्चन है, जो भी इसको सॉल्व करेगा कमेंट करके नाम वगैरह लिखिए, और टेलीग्राम पे मिलते हैं फिर कभी, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं लास्ट वाला हमारा यहाँ पे आता है साइन एंटी। तो साइन एंटी, सॉरी इसको सिन एंटी बोल सकते हैं हम। तो सिन एंटी nomenclature में क्या सिंपल फंडा होता है कि यहाँ पर हमारे जो कार्बन और नाइट्रोजन, यानी कि यहाँ पर जो हमारे ये बीच के आपको दिख रहे होंगे कार्बन और कार्बन के बीच ही दिख रहे थे सारे nomenclature. इसमें ऐसा नहीं है, इसमें कार्बन और नाइट्रोजन और नाइट्रोजन नाइट्रोजन दोनों के बीच में हमारा जो ये वाला है ये इसमें nomenclature हो सकता है ऐसे आइसोमर्स के बीच में। तो अगर मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ, ये आपको कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में दिख रहा होगा, तो नाइट्रोजन के हमारे तीन बॉन्ड जुड़ते हैं। हमको पता है नाइट्रोजन हमारा क्या है, N H three. Nitrogen हमारा क्या है, एन एच थ्री। तो एन के साथ हमारी तीन बॉन्ड मतलब बन सकते हैं। तो अगर हम यहाँ देखें तो डबल बॉन्ड यहाँ पे बन गया और एक हमारे यहाँ जुड़ जाएगा और ये हमारा क्या है, लोन पेयर है। तो यहाँ पे हमारे कुछ इस तरह से हमारे बॉन्ड यहाँ फॉर्म होते हैं कार्बन और नाइट्रोजन के साथ। अब इसमें सिंपल फंडा आप ऐसा समझो कि जो एक कार्बन के साथ हमारे यहाँ एक हाइड्रोजन का अटैच होना जरूरी जरूरी ही है। तो जो कार्बन के साथ हमारा हाइड्रोजन अटैच है वो, और जो नाइट्रोजन के साथ कोई भी सब्सटीट्यूट जुड़ा है, कार्बन नाइट्रोजन के बाद एक ही जुड़ पाएगा क्योंकि नाइट्रोजन दो हमारा बॉन्ड बना लिया और तीन बैलेंस ही होती है नाइट्रोजन की, दो के साथ बॉन्ड बना लिया, तीसरा जो यहाँ पर जुड़ेगा, तो जो ये जुड़ा है और जो कार्बन का हाइड्रोजन है, इन दोनों को अगर ये अल्टरनेटली होंगे यानी कि ये अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो हमारे ये कहलाते हैं एंटी। एंटी वर्ड आप समझ रहे होंगे, एंटी फॉर अपोजिट। और अगर ये दोनों सेम है, जैसे यहाँ नाइट्रोजन के साथ ऑक्सीजन ओ एच जुड़ा है, यहाँ पे कार्बन का हाइड्रोजन, तो ये अगर सेम डायरेक्शन में तो ये हमारा कहलाता है सेम, तो ये हमारा हो जाएगा सिन। तो एस फॉर सेम यानी कि सिन फॉर सेम हो जाएगा, और अगर ये अपोजिट है तो एंटी फॉर अपोजिट। तो ये इनका सिंपल फंडा, बहुत ज्यादा कोई हार्ड नहीं है। कार्बन और नाइट्रोजन बॉन्ड बनेगा और अगर ये सेम डायरेक्शन में होंगे तो सिंपल हमारे हो जाएंगे सिन, और अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो सिंपल हमारे क्या हो जाएंगे एंटी। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल यहाँ दिखाता हूँ, चलो ये मैं खुद ही सॉल्व कर देता हूँ आप लोगों ने देख के। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा ये पूरा हमारा ग्रुप है, लेकिन यहाँ देखें कार्बन और यहाँ एक हाइड्रोजन जुड़ा है और यहाँ पे पूरी की पूरी रिंग, यहाँ पे नाइट्रोजन, इसके साथ हमारा O H group जुड़ा है। तो हमको क्या देखना था, हाइड्रोजन और ऑक्सी O H, ये हमको देखना था। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये दोनों हमारे क्या है, एक अपोजिट डायरेक्शन में जुड़े हैं। अब आप ये मत सोचना कि नाइट्रोजन यहाँ कुछ और जुड़ा होगा, नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन ही होती है, दो के साथ डबल बॉन्ड बना लिया, एक ये जुड़ गया, ये लोन पेयर है। तो ये हमारा जो है ये हमारा क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एंटी। और अगर हम यहाँ पर देखें तो इसको हम थोड़ा रोटेट करके देखेंगे, कार्बन और नाइट्रोजन, तो कार्बन के साथ यहाँ नीचे हाइड्रोजन है, यहाँ O H है, यहाँ पूरी रिंग है। तो जो हाइड्रोजन और O H ये हमारे क्या है, सेम डायरेक्शन में है, और सेम डायरेक्शन में होने की वजह से ये हमारा क्या हो जाएगा, सिन हो जाएगा। तो ये सिंपल फंडा था हमारा सिन और एंटी का। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब अगर आपको इसमें कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी हमें पूरा कुछ बताइए। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग जो अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.